राधे राधे दोस्तों, आप सभी को karwa chauth की हार्दिक शुभकामनाएं। और इस वीडियो में हम जानेंगे करवा चौथ पूजन विधि की संपूर्ण जानकारी। तो चलिए जानकारी जान लेते हैं, क्या है पूजन, कैसे करना है, भोग कैसे लगाना है, पूजा करने का सही तरीका क्या है। तो चलिए सबसे पहले सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर यह पूजा संकल्प लेकर की जाती है। दिन भर भगवान का भजन करना चाहिए, जाप करना चाहिए और शाम को माता रानी की चौकी सजा के पूजा की जाती है। तो सबसे पहले फ़ोटो रख लीजिए माता जी का, जहाँ कैलेंडर में हो या आपके पास प्रतिमा हो। इसके बाद में चौकी रख लीजिए, चौकी के ऊपर लाल वस्त्र रख लीजिए। इसके बाद अष्टकमल दल की स्थापना करेंगे। यह मैं अष्टकमल की स्थापना कर रही हूँ। तो ये मैंने अष्टकमल बना लिया है। इसके ऊपर मैं कलश रखूँगी जल भरकर। तो ये मैंने जल भी रख लिया है। अब इसमें लौंग, इलायची, गोल सुपारी, सिक्के, आम के पत्ते ये भी मैंने रख लिए हैं। तो ये अपनी कलश स्थापना हो चुकी है। इसके बाद आता है करवा भरना। तो मैंने चावल से करवा भर लिया है, यानी कहीं-कहीं पंचमेवे से भी भरा जाता है, पर हमारे यहाँ पर चावल या गेहूं से भरा जाता है। तो मैंने चावल से भर लिया है और ऊपर से भी मैंने चावल रख दिए हैं। यह व्रत सुहागिन महिलाएं करती हैं और जिन जिन कन्याओं की शादी हो जाती है वह भी ये व्रत रख सकती हैं। इस तरह से मैंने करवा भर लिया है। अब आती है करवे की बात। तो ये है जल अर्घ देने का वाला करवा। तो इसमें मैंने जल में अक्षत पुष्प डाल दिए हैं। ये भी मेरा तैयार हो चुका है करवा, जो, जो चंद्रमा भगवान को अर्घ देंगे। तो मैंने चौकी सजा ली है, यानी आधी सज सज चुकी है और आधी अभी बाकी है। तो इसके ऊपर से भी आप चावल रख सकते हैं। और इसके बाद में मैंने दीपक रख लिए हैं दो। जब भी पूजा करते हैं तो पहले सबसे पहले दीपक जलाना ज़रूरी होता है, नहीं तो पूजा अधूरी मानी जाती है, क्योंकि दीपक को साक्षी मानकर ही पूजा की जाती है। तो ये मेरी थाली भी सज चुकी है और थाली में जो भी स्वाग का सामान है ये सब मैंने रख लिया है। चंदन है, कुमकुम है, बिछिया है, चूड़ियाँ हैं और ये माता रानी की कथा की बुक है और ये चुनरी है माता रानी के लिए। ये मैंने दीपक भी तैयार कर लिया है। और ये है मावर, यानी माता रानी को मावर भी लगाई जाती है और स्त्रियां भी लगाती हैं। ये कुसा की डंडी भी मैंने लगा ली है, यानी गोवर्धन पर लगाई जाती है और ये कुसा ये पूजन में ली जाती है काम में। तो ये मैंने कुसा भी रख ली है। इसके बाद सबसे पहले सर्वप्रथम पूज्य गणेश जी की अपन पूजा करते हैं। सर्वप्रथम पूज्य गणेश जी की पूजा की जाती है।
तो ये मैंने गणेश जी का पूजन भी कर लिया है। सबसे पहले गणपति जी को आचमन कराएंगे, इसके बाद में तिलक, कुमकुम, चंदन भी लगाएंगे। तो ये मैंने पूजन कर लिया है, वस्त्र भी पहना दिए हैं मैंने, ये वस्त्र भी अर्पण है। भगवान जी आपको सब कुछ भूल चूक सब माफ़ करना, हमारी जो भी पूजा स्वीकार करना। जैसे मैंने वस्त्र पहना दिए हैं। और अब भोलेनाथ की भी पूजा की जाती है। गणपति जी के पिता <laughs> भोलेनाथ जी हैं तो भोलेनाथ जी की पूजा की जाएगी। इसके बाद में चंद्रमा भगवान की भी की जाएगी, सभी देवी देवताओं की पूजा की जाएगी। तो मैंने गणपति जी की कर ली, भोलेनाथ जी की कर ली है और मैंने दूर्वा चढ़ा दी है। भगवान गणेश जी को दूर्वा बहुत पसंद है और ये मैंने पुष्प भी सजा दिए हैं, भगवान जी को अर्पण कर दिए हैं। तो इस तरह से ये यह व्रत बहुत ही महत्वपूर्ण है स्त्रियों के लिए। यह यह व्रत द्रौपदी ने अर्जुन के लिए भी किया था। ये मैंने चांद भी बना लिया है। तो ये मैंने चावल के चंद्रमा भगवान भी बना लिए हैं। और ये व्रत महिलाएं के महिलाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि पति की अपनी लंबी उम्र के लिए ये व्रत किया जाता है। सभी सुहागिन महिलाएं ये व्रत अवश्य रखती हैं। तो ये चंद्रमा भगवान भी बन गए हैं और अब इनका पूजन भी मैं कर रही हूँ। इस तरह से आप भी कर सकती हैं और इस तरह से पूरी विधि विधान के साथ ही पूजन करना चाहिए, तभी पूजा का फल प्राप्त होता है। तो इस तरह से मैंने पूजन कर लिया है और पुष्प भी चढ़ा दिए हैं मैंने, सबका पूजन हो चुका है। और अब मैं जो भी सामान है भगवान, जो माता रानी का सुहाग का सामान है वो सभी अर्पित कर दूंगी उनके चरणों में। और ये तिलक लगा दिया है मैंने, सबका पूजन हो चुका है, कलश का भी हो चुका है, करवा का भी हो, हो गया है। इस तरह से सभी भगवान जी का पूजन कर लेना है। और यह व्रत सभी संकटों को हरने वाला है और इस व्रत का प्रभाव इतना है कि के, कैसा भी विकट से विकट संकट हो वो भी दूर हो जाता है। तो इस तरह से मेरा पूजन हो चुका है और अब मैं ये कलश के ऊपर दीपक को रख दूंगी, ऐसे रख देना है। और यह व्रत सभी पापों का हरण करने वाला है। और इस तरह से चौथ मैया की पूजा करेंगे। इस कुमकुम लगा दी है मैंने माता रानी को और कुमकुम लगाने के बाद में पुष्प अर्पित कर देंगे। पुष्प अर्पित सभी को तिलक लगा देना है। तिलक लगाने के बाद में पुष्प अर्पित कर लेना है। यह व्रत बहुत ही उत्तम व्रत है। इस उत्तम व्रत को अवश्य सुहागिन महिलाएं अवश्य करती हैं। तो इस तरह से पुष्प भी मैंने चढ़ा दिए हैं। और अब ये सुहाग का सामान, जो माता रानी के सुहाग का सामान है, वो भी माता रानी के चरणों में मैंने अर्पित कर दिया है।
और ये मैंने माता रानी की चूड़ियाँ वगैरह जो भी सुहाग का सामान था वो मैंने माता रानी के चरणों में रख दिया है। यह माता रानी की चुंदरी है, ये मैंने चुंदरी भी माता रानी को उड़ा दी है। ये माता रानी की चुंदरी मैंने माता रानी के अर्पण कर दी है। इस तरह से आप भी इस तरह से आप रख सकती हैं या या बड़ी तस्वीर हो तो आप उड़ा भी सकती हैं। इस तरह से इस तरह से मावर भी लगा देंगे माता रानी के पैरों में और जो भी स्त्रियां हैं, बच्चियां हैं, वो भी इस मावर को लगा सकती हैं घर में जो भी हैं। और ये चंद्रमा को ये यह चलनी है जो चंद्रमा भगवान को देखने के लिए, वो भी उस साइड रख देंगे। सभी सभी सामग्री आप चौकी पर रख देंगे। और मैंने अब ये भोग भी लगा दिया है। जो भी बायना है वो एक साइड माता रानी के चरणों में दिखा करके एक साइड रख देंगे। ये मैंने रख दिया है, ये भोग भी लगा दिया है। मैंने पेड़े का भोग बनाया था, पूरियाँ बनाई थी, हलवा बनाया था और ये मैंने आरती की। अब मेरी आरती की तैयारी भी हो गई है। तो चलिए अब आरती कर लेते हैं, यानी माता रानी की आरती कर लेंगे। माता गौरी की, गणपति बाबा की, जय भोलेनाथ की आरती भी कर लेंगे। ओम कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितं नमामि। यह मेरी आरती भी हो चुकी है। जो माता रानी, मुझे भोलेनाथ की आरती आती है, ज़्यादा गणेश जी की भी आती है। और ये मैंने भगवान को आरती दे दी है। और आ, मेरी पूजन कैसी लगी आपको? अगर पूजन मेरी पसंद आई है तो लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
इस तरह से माता रानी की पूजा पूर्ण होने के बाद में माता रानी के लिए पांच आहुतियाँ ज़रूर दें। धन्यवाद।